Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे पोहा मेरी स्टाइल में। इसके लिए हमें चाहिए मूंगफली के दाने, अदरक लहसुन की पेस्ट, कड़ी पत्ता, हरा धनिया, आलू, प्याज, नींबू, टमाटर और पोहा। पोहा को मैंने पहले ही भिगो के रख दिया था। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाए फिर हम उसमें एक छोटी चम्मच राई और एक छोटी चम्मच जीरा और सौंफ डाल देंगे। फिर हम उसमें कटी हुई प्याज डाल देंगे और एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसे ऐसा मिक्स कर लेंगे। फिर हम उसमें मूंगफली के दाने, अदरक लहसुन की पेस्ट, करी पत्ता और आलू भी मिक्स कर देंगे। यहाँ पे मैंने कच्चा ही आलू लिया था, आप चाहे तो उसे बॉईल करके भी ले सकते हो। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम उसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और दो से तीन मिनट के लिए उसे पकाएंगे। अब ये पक गया है। अब हम उसमें टमाटर डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे। आधा नींबू का रस डाल देंगे। फिर से उसे अच्छे से मिक्स कर दे। उसमें दो छोटी चम्मच मिर्च पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच धनिया जीरा पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक क्योंकि हमने पहले से डाला हुआ था। आलू को ऐसे चेक कर लेना, कच्चा हो तो थोड़ी देर के लिए पकाना। सभी सामग्री अच्छे से पक गई है। अब हम उसमें पोहा डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक कटोरी पोहा लिया हुआ है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम उसमें दो चम्मच चीनी पाउडर डालेंगे। हरा धनिया डाल देंगे और एक छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। मिक्स कर देंगे पोहा को अच्छे से। तैयार है हमारा पोहा। उसे मैंने मेरी स्टाइल में बनाया है। अब हम उसे सर्व कर लेंगे बाउल में। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल kinjal kitchen को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.